पृष्ठ संख्या 19 अध्याय दो। Bhartiya Arthwywastha के क्षेत्रक। आर्थिक कार्यों के क्षेत्रक। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों में लोग विभिन्न आर्थिक गतिविधियों में कार्यरत हैं। इनमें से कुछ गतिविधियाँ वस्तुओं का उत्पादन करती हैं, कुछ अन्य सेवाओं का सृजन करती हैं। ये गतिविधियाँ हमारे चारों ओर हर समय संपादित होती हैं, यहाँ तक कि हमारे बोलने में भी। हम इन गतिविधियों को कैसे समझ सकते हैं? इन्हें समझने का एक तरीका यह है कि कुछ महत्वपूर्ण मानदंडों के आधार पर इन्हें विभिन्न समूहों में वर्गीकृत कर दिया जाए। इन समूहों को क्षेत्रक भी कहते हैं। उद्देश्य और किसी महत्वपूर्ण मानदंड के आधार पर इन्हें अनेक तरीकों से वर्गीकृत किया जा सकता है। पृष्ठ संख्या 20 हम विभिन्न प्रकार की आर्थिक गतिविधियों से प्रारंभ करते हैं। प्राकृतिक संसाधनों के प्रत्यक्ष उपयोग पर आधारित अनेक गतिविधियाँ हैं, जैसे कपास की खेती। यह एक मौसमी फ़सल है। कपास के पौधों की वृद्धि के लिए हम मुख्यतः न कि पूर्णतः प्राकृतिक कारकों जैसे वर्षा, सूर्य का प्रकाश और जलवायु पर निर्भर हैं। अतः कपास एक प्राकृतिक उत्पाद है। इसी प्रकार डेयरी उत्पादन में हम पशुओं की जैविक प्रक्रिया एवं चारा आदि की उपलब्धता पर निर्भर होते हैं। अतः इसका उत्पाद दूध भी एक प्राकृतिक उत्पाद है। इसी प्रकार खनिज और अयस्क भी प्राकृतिक उत्पाद हैं। जब हम प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके किसी वस्तुओं का उत्पादन करते हैं तो इसे प्राथमिक क्षेत्रक की गतिविधि कहा जाता है। प्राथमिक क्यों? क्योंकि यह उन सभी उत्पादों का आधार है जिन्हें हम क्रमशः निर्मित करते हैं। चूँकि हम अधिकांश प्राकृतिक उत्पाद कृषि, डेयरी, मत्स्यन और वनों से प्राप्त करते हैं, इसलिए इस क्षेत्रक को कृषि एवं सहायक क्षेत्रक भी कहा जाता है।
द्वितीयक क्षेत्रक की गतिविधियों के अंतर्गत प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के ज़रिए अनेक रूपों में परिवर्तित किया जाता है। यह प्राथमिक क्षेत्रक के बाद अगला कदम है। यहाँ वस्तुएँ सीधे प्रकृति से उत्पादित नहीं होती हैं, बल्कि निर्मित की जाती हैं। इसलिए विनिर्माण की प्रक्रिया अपरिहार्य है। यह प्रक्रिया किसी कारखाना, किसी कार्यशाला या घर में हो सकती है। जैसे कपास के पौधे से प्राप्त रेशे का उपयोग कर हम सूत कातते और कपड़ा बुनते हैं। गन्ने को कच्चे माल के रूप में उपयोग ना कर हम चीनी और गुड़ तैयार करते हैं। हम मिट्टी से ईंट बनाते हैं और ईंटों से घर और भवनों का निर्माण करते हैं। चूँकि यह क्षेत्रक क्रमशः संवर्धित विभिन्न प्रकार के उद्योगों से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे औद्योगिक क्षेत्रक भी कहा जाता है। प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रक के अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों की एक तीसरी कोटि भी है, जो तृतीयक क्षेत्रक के अंतर्गत आती है और ऊपर बताए गए दो क्षेत्रकों से भिन्न है। ये गतिविधियाँ प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रक के विकास में मदद करती हैं। ये गतिविधियाँ स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती हैं, बल्कि उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग या मदद करती हैं। जैसे प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रों द्वारा उत्पादित वस्तुओं को थोक एवं खुदरा विक्रेताओं को बेचने के लिए ट्रकों और ट्रेनों द्वारा परिवहन करने की ज़रूरत पड़ती है। कभी-कभी वस्तुओं को गोदामों में भंडारित करने की आवश्यकता होती है। हमें उत्पादन और व्यापार में सहूलियत के लिए टेलीफोन पर दूसरों से वार्तालाप करने या पत्राचार, संवाद या बैंकों से कर्ज लेने की भी आवश्यकता होती है। परिवहन, भंडारण, संचार, बैंक सेवाएँ और व्यापार तृतीयक गतिविधियों के कुछ उदाहरण हैं। चूँकि ये गतिविधियाँ वस्तुओं की बजाय सेवाओं का सृजन करती हैं, इसलिए तृतीयक क्षेत्रक को सेवा क्षेत्रक भी कहा जाता है।
सेवा क्षेत्रक में कुछ ऐसी अपरिहार्य सेवाएँ भी हैं जो प्रत्यक्ष रूप से वस्तुओं के उत्पादन में सहायता नहीं करती हैं। जैसे हमें शिक्षकों, डॉक्टरों, धोबी, नाई, मोची एवं वकील जैसे व्यक्तिगत सेवाएँ उपलब्ध कराने वाले और प्रशासनिक एवं लेखाकरण कार्य करने वाले लोगों की आवश्यकता होती है। वर्तमान समय में सूचना प्रौद्योगिकी पर आधारित कुछ नवीन सेवाएँ जैसे internet cafe, ATM booth, call centre, software company इत्यादि भी महत्वपूर्ण हो गई हैं। पृष्ठ संख्या 21। यद्यपि आर्थिक गतिविधियाँ तीन विभिन्न वर्गों में विभाजित हैं, फिर भी ये बहुत अधिक परस्पर निर्भर हैं। हम कुछ उदाहरण दे रहे हैं। तालिका 2.1 आर्थिक गतिविधियों के उदाहरण। इस तालिका में, इस तालिका के पहले खंड में कुछ उदाहरण दिए गए हैं और दूसरे खंड में पहले कॉलम में बताया गया है कि यह क्या प्रदर्शित करता है। इसके बाद के कॉलम खाली छोड़ दिए गए हैं जिन्हें आपने भरना है। उदाहरण, कल्पना करें कि यदि किसान किसी चीनी मिल को गन्ना बेचने से इनकार कर दे तो क्या होगा? मिल बंद हो जाएगी। यह क्या प्रदर्शित करता है? यह द्वितीयक या औद्योगिक क्षेत्रक का उदाहरण है, जो प्राथमिक क्षेत्रक पर निर्भर है। उदाहरण दो, कल्पना करें कि यदि कंपनियाँ भारतीय बाजार से कपास नहीं खरीदती और अन्य देशों से कपास आयात करने का निर्णय करती हैं, तो कपास की खेती का क्या होगा? भारत में कपास की खेती कम लाभकारी रह जाएगी और यदि किसान शीघ्रता से अन्य फसलों की ओर उन्मुख नहीं होते हैं तो वे दिवालिया भी हो सकते हैं तथा कपास की कीमत गिर जाएगी। यह उदाहरण क्या प्रदर्शित करता है, आपको यह बताना है। उदाहरण तीन, किसान ट्रैक्टर, पंपसेट, बिजली, कीटनाशक और उर्वरक जैसी अनेक वस्तुएँ खरीदते हैं। कल्पना करें कि यदि उर्वरकों और पंप सेटों की कीमत बढ़ जाती है तो क्या होगा? खेती पर लागत बढ़ जाएगी और किसानों का लाभ कम हो जाएगा।
यह क्या प्रदर्शित करता है, यह आपको बताना है। उदाहरण चार। औद्योगिक और सेवा क्षेत्रक में काम करने वाले लोगों को भोजन की आवश्यकता होती है। कल्पना करें कि यदि ट्रांसपोर्टरों ने हड़ताल कर दी और ग्रामीण क्षेत्रों से सब्ज़ियाँ, दूध इत्यादि ले जाने से इनकार कर दिया तो क्या होगा? शहरी क्षेत्रों में भोजन की कमी हो जाएगी और किसान अपने उत्पाद बेचने में असमर्थ हो जाएँगे। आपको यह बताना है कि यह उदाहरण क्या प्रदर्शित करता है। आओ इन पर विचार करें। एक, विभिन्न क्षेत्रकों की परस्पर निर्भरता को देखते हुए जो सारणी हम आपको बता रहे हैं उसे भरिए। दो, पुस्तक में वर्णित उदाहरणों से भिन्न उदाहरणों के आधार पर प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों के अंतर की व्याख्या करें। तीन, निम्नलिखित व्यवसायों को प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों में विभाजित करें। दर्जी, टोकरी बुनकर, फूल की खेती करने वाला, दूध विक्रेता, मछुआरा, पुजारी, कुरियर पहुँचाने वाला, दिया सलाई कारखाना में श्रमिक, महाजन, माली, कुम्हार, मधुमक्खी पालक, अंतरिक्ष यात्री, कॉल सेंटर का कर्मचारी। चार, विद्यालय में छात्रों को प्रायः प्राथमिक और द्वितीयक अथवा वरिष्ठ और कनिष्ठ वर्गों में विभाजित किया जाता है। इस विभाजन की कसौटी क्या है? क्या आप मानते हैं कि यह विभाजन उपयुक्त है? चर्चा करें। पृष्ठ संख्या 22। तीन क्षेत्रकों की तुलना। प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्रक के विविध उत्पादन कार्यों से काफी अधिक मात्रा में वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है। साथ ही इन क्षेत्रकों में काफी अधिक संख्या में लोग वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए काम करते हैं। इसलिए अगले चरण में यह देखना है कि प्रत्येक क्षेत्रक में कितनी वस्तुएँ और सेवाएँ उत्पादित होती हैं और कितने लोग उस क्षेत्रक में काम करते हैं।
किसी अर्थव्यवस्था में कुल उत्पादन और रोज़गार की दृष्टि से एक या अधिक क्षेत्रक प्रधान होते हैं, जबकि अन्य क्षेत्रक अपेक्षाकृत छोटे आकार के होते हैं। प्रत्येक क्षेत्रक की विविध वस्तुओं और सेवाओं की हम गणना कैसे करते हैं और कुल उत्पादन को कैसे जानते हैं? आप सोचते होंगे कि हज़ारों की संख्या में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की गणना करना असंभव कार्य है। यह न केवल वृहद कार्य है, बल्कि आप आश्चर्यचकित भी होंगे कि हम कारों और कंप्यूटरों, कीलों और फर्नीचरों की संख्या का योगफल कैसे कर सकते हैं। यह अत्यंत बेतुकी बात है। आप बिल्कुल सही सोचते हैं। इस समस्या के समाधान के लिए अर्थशास्त्रियों का सुझाव है कि वस्तुओं और सेवाओं की वास्तविक संख्याओं का योग करने के स्थान पर उनके मूल्य का उपयोग किया जाना चाहिए। जैसे यदि दस हज़ार किलोग्राम गेहूँ आठ रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचा जाता है तो गेहूँ का मूल्य अस्सी हज़ार रुपए होगा। दस रुपए प्रति नारियल की दर से पाँच हज़ार नारियल का मूल्य पचास हज़ार रुपए होगा। इसी प्रकार तीनों क्षेत्रकों के वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य की गणना की जा सकती है और उसके बाद योगफल प्राप्त करते हैं। ध्यान रखें कि यहाँ एक सावधानी बरतने की ज़रूरत है। उत्पादित और बेची गई प्रत्येक वस्तु या सेवा की गणना करने की ज़रूरत नहीं है। केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की गणना का ही औचित्य है। जैसे एक किसान किसी आटा मिल को आठ रुपए प्रति किलोग्राम की दर से गेहूँ बेचता है। मिल में गेहूँ की पिसाई होती है और बिस्कुट कंपनी को आटा दस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचा जाता है। बिस्कुट कंपनी आटा के साथ चीनी एवं तेल जैसी चीज़ों का उपयोग करती है और बिस्कुट के चार पैकेट बनाती है। वह बाज़ार में उपभोक्ताओं को साठ रुपए में पंद्रह रुपए प्रति पैकेट बिस्कुट बेचती है। अतः बिस्कुट ही अंतिम उत्पाद है, अर्थात वह वस्तु जो उपभोक्ताओं तक पहुँचती है। केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की ही गणना क्यों की जाती है?
दिए गए उदाहरण में अंतिम वस्तु के विपरीत गेहूँ और आटा जैसी वस्तुएँ मध्यवर्ती वस्तुएँ हैं। मध्यवर्ती वस्तुएँ अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के निर्माण में इस्तेमाल की जाती हैं। अंतिम वस्तुओं के मूल्य में मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य पहले से ही शामिल होता है। बिस्कुट अर्थात अंतिम वस्तु के मूल्य में साठ रुपए में पहले से ही आटा का मूल्य दस रुपए शामिल है।
पृष्ठ संख्या तेईस।
इसी प्रकार अन्य सभी मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य भी शामिल होगा। अतः गेहूँ और आटा के मूल्य की अलग-अलग गणना उचित नहीं है, क्योंकि तब हम एक ही वस्तु के मूल्य की गणना कई बार करते हैं। पहले गेहूँ के रूप में, फिर आटा के रूप में और अंततः अंतिम वस्तु बिस्कुट के मूल्य की कई बार गणना करते हैं। किसी विशेष वर्ष में प्रत्येक क्षेत्रक द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य उस वर्ष के क्षेत्रक के कुल उत्पादन की जानकारी प्रदान करता है। तीनों क्षेत्रकों के उत्पादनों के योगफल को देश का सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी कहते हैं। यह किसी देश के भीतर किसी विशेष वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है। जीडीपी अर्थव्यवस्था की विशालता प्रदर्शित करता है। भारत में जीडीपी मापन जैसा कठिन कार्य केंद्र सरकार के मंत्रालय द्वारा किया जाता है। यह मंत्रालय राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों के विभिन्न सरकारी विभागों की सहायता से वस्तुओं और सेवाओं की कुल संख्या और उनके मूल्य से संबंधित सूचनाएँ एकत्र करता है और तब जीडीपी का अनुमान करता है। क्षेत्रकों में ऐतिहासिक परिवर्तन। सामान्यतः अधिकांश विकसित देशों के इतिहास में यह देखा गया है कि विकास की प्रारंभिक अवस्थाओं में प्राथमिक क्षेत्रक ही आर्थिक सक्रियता का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्रक रहा है। जैसे-जैसे कृषि प्रणाली परिवर्तित होती गई और कृषि क्षेत्रक समृद्ध होता गया, वैसे-वैसे पहले की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक उत्पादन होने लगा। अब अनेक लोग दूसरे कार्य करने लगे। शिल्पियों और व्यापारियों की संख्या में वृद्धि होने लगी।
क्रय विक्रय की गतिविधियाँ कई गुना बढ़ गईं। इसके अतिरिक्त अनेक लोग परिवहन, प्रशासक और सैनिक कार्य इत्यादि से जुड़े थे। फिर भी इस अवस्था में अधिकांश उत्पादित वस्तुएँ प्राकृतिक उत्पाद थीं, जो प्राथमिक क्षेत्रक में आती थीं और अधिकांश लोग इसी क्षेत्रक में रोज़गार करते थे। लंबे समय, यानी सौ वर्षों से अधिक के बाद और विशेषकर विनिर्माण की नवीन प्रणाली के प्रचलन से कारखाने अस्तित्व में आए और उनका प्रसार होने लगा। जो लोग पहले खेतों में काम करते थे, उनमें से बहुत अधिक लोग अब कारखानों में काम करने लगे। कारखानों में सस्ती दरों पर उत्पादित वस्तुओं का लोग इस्तेमाल करने लगे। कुल उत्पादन एवं रोज़गार की दृष्टि से द्वितीयक क्षेत्रक सबसे महत्वपूर्ण हो गया। इस कारण अतिरिक्त समय में भी काम होने लगा। इसका अर्थ है कि क्षेत्रकों का महत्व परिवर्तित हो गया। विगत सौ वर्षों में विकसित देशों में द्वितीयक क्षेत्रक से तृतीयक क्षेत्रक की ओर पुनः बदलाव हुआ है। कुल उत्पादन की दृष्टि से सेवा क्षेत्रक का महत्व बढ़ गया है। अधिकांश श्रमजीवी लोग सेवा क्षेत्रक में ही नियोजित हैं। विकसित देशों में यही सामान्य लक्षण देखा गया है। भारत में तीनों क्षेत्रकों का कुल उत्पादन और रोज़गार कितना है? विगत वर्षों में विकसित देशों में देखे गए पैटर्न के समरूप क्या भारत में भी परिवर्तन हुआ है? हम इसे अगले खंड में पढ़ेंगे। आओ इन पर विचार करें। एक, विकसित देशों का इतिहास क्षेत्रकों में हुए परिवर्तन के संबंध में क्या संकेत करता है? दो, अव्यवस्थित वाक्यांश से जीडीपी गणना हेतु महत्वपूर्ण पहलुओं को व्यवस्थित एवं सही करें। उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की गणना करने के लिए हम उनकी संख्याओं को जोड़ देते हैं। हम विगत पाँच वर्षों में उत्पादित सभी वस्तुओं की गणना करते हैं। चूँकि हमें किसी चीज़ को छोड़ना नहीं चाहिए, इसलिए हम इन वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य का योगफल प्राप्त करते हैं।
पृष्ठ संख्या 24 भारत में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक। आरेख एक तीनों क्षेत्रकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं को दिखाता है। यह दो वर्षों 1973 और 2003 के उत्पादन को दिखाता है। इससे पता चलता है कि 30 वर्षों में कुल उत्पादन में कितनी समृद्धि हुई है। आओ इन पर विचार करें। एक 1973 में सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्रक कौन था? दो 2003 में सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्रक कौन था? तीन, क्या आप बता सकते हैं कि 30 वर्षों में किस क्षेत्रक में सबसे अधिक समृद्धि हुई? चार 2004 में भारत का जीडीपी क्या है? सन 1973 और 2003 के बीच तुलना क्या प्रदर्शित करती है? इससे आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? विचार करें। उत्पादन में तृतीयक क्षेत्रक का बढ़ता महत्व। वर्ष 1973 और 2003 के बीच 30 वर्षों में यद्यपि सभी क्षेत्रकों में उत्पादन में वृद्धि हुई, परंतु सबसे अधिक वृद्धि तृतीयक क्षेत्रक के उत्पादन में हुई। परिणामतः वर्ष 2003 में भारत में प्राथमिक क्षेत्रक को प्रतिस्थापित करते हुए तृतीयक क्षेत्रक सबसे बड़े उत्पादन क्षेत्रक के रूप में उभरा। भारत में तृतीयक क्षेत्रक इतना महत्वपूर्ण क्यों हो गया? इसके कई कारण हो सकते हैं। प्रथम, किसी भी देश में अनेक सेवाओं जैसे अस्पताल, शैक्षिक संस्थाएँ, डाक एवं तार सेवा, थाना, कचहरी, ग्रामीण प्रशासनिक कार्यालय, नगर निगम, रक्षा, परिवहन, बैंक, बीमा कंपनी इत्यादि की आवश्यकता होती है। इन्हें बुनियादी सेवाएँ माना जाता है। किसी विकासशील देश में इन सेवाओं के प्रबंधन की ज़िम्मेदारी सरकार उठाती है। पृष्ठ संख्या 25।
द्वितीय, कृषि एवं उद्योग के विकास से परिवहन, व्यापार, भंडारण जैसी सेवाओं का विकास होता है। प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रक का विकास जितना अधिक होगा, ऐसी सेवाओं की मांग उतनी ही अधिक होगी। तृतीय जैसे जैसे आय बढ़ती है, कुछ लोग अन्य कई सेवाओं जैसे रेस्तरां, पर्यटन, शॉपिंग, निजी अस्पताल, निजी विद्यालय, व्यावसायिक प्रशिक्षण इत्यादि की मांग शुरू कर देते हैं। आप नगरों में, विशेषकर बड़े नगरों में, इस द्रुत परिवर्तन को देख सकते हैं। चतुर्थ, विगत दशकों में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित कुछ नवीन सेवाएँ महत्वपूर्ण एवं अपरिहार्य हो गई हैं। इन सेवाओं के उत्पादन में तीव्र वृद्धि हो रही है। अध्याय चार में हम इन नवीन सेवाओं और इनके प्रसार के कारणों की चर्चा करेंगे। अंततः आपको याद रखना चाहिए कि सेवा क्षेत्र की सभी सेवाओं में समान रूप से समृद्धि नहीं हो रही है। भारत में सेवा क्षेत्रक कई तरह के लोगों को नियोजित करते हैं। एक ओर उन सेवाओं की संख्या सीमित है जिनमें अत्यंत कुशल और शिक्षित श्रमिकों को रोज़गार मिलता है। दूसरी ओर बहुत अधिक संख्या में लोग छोटी दुकानों, मरम्मत कार्यों, परिवहन जैसी सेवाओं में लगे हुए हैं। वे लोग बड़ी मुश्किल से जीविका निर्वाह कर पाते हैं और वे इन सेवाओं में इसलिए लगे हुए हैं क्योंकि उनके पास कोई अन्य वैकल्पिक अवसर नहीं है। इस कारण सेवा क्षेत्र के केवल कुछ भागों का ही महत्व बढ़ गया है। आप इनके बारे में अगले खंड में विस्तार से पढ़ेंगे। अधिकांश लोग कहाँ नियोजित हैं? आरेख दो जीडीपी में तीनों क्षेत्रकों की प्रतिशत हिस्सेदारी प्रस्तुत करता है। अब आप 30 वर्षों में क्षेत्रकों के बदलते महत्व को प्रत्यक्षतः देख सकते हैं। भारत के संदर्भ में एक उल्लेखनीय तथ्य है कि यद्यपि जीडीपी में तीनों क्षेत्रकों की हिस्सेदारी में परिवर्तन हुआ है, फिर भी रोज़गार में ऐसा ही परिवर्तन नहीं हुआ है। आरेख तीन वर्ष 1973 और वर्ष 2003 में तीनों क्षेत्रकों में रोज़गार की हिस्सेदारी को दिखाता है। वर्ष 2000 में भी प्राथमिक क्षेत्र में प्राथमिक क्षेत्र सबसे बड़ा नियोक्ता बना रहा।
प्राथमिक क्षेत्रक से रोज़गार का ऐसा ही क्षेत्रक स्थानांतरण क्यों नहीं हुआ? इसका कारण यह है कि द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक में रोज़गार के पर्याप्त अवसरों का सृजन नहीं हुआ। यद्यपि इस अवधि में वस्तुओं के औद्योगिक उत्पादन में आठ गुना वृद्धि हुई, परंतु औद्योगिक रोज़गार में महज दो दशमलव पाँच गुना ही वृद्धि हुई। तृतीयक क्षेत्रक पर भी यही बात लागू होती है। पृष्ठ संख्या 26। तृतीयक क्षेत्रक पर भी यही बात लागू होती है। सेवा क्षेत्रक में उत्पादन में 11 गुना वृद्धि हुई, परंतु रोज़गार में तीन गुना से भी कम वृद्धि हुई। परिणामतः देश में आधे से अधिक श्रमिक प्राथमिक क्षेत्रक मुख्यतः कृषि क्षेत्र में काम कर रहे हैं, जिसका जीडीपी में योगदान केवल एक चौथाई है। इसकी तुलना में द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक का जीडीपी में हिस्सा तीन चौथाई है, परंतु ये क्षेत्र आधे से भी कम लोगों को रोज़गार प्रदान करते हैं। क्या इसका अर्थ यह है कि कृषि क्षेत्र में लगे श्रमिक अपनी क्षमता से कम उत्पादन कर रहे हैं? क्या इसका अर्थ यह है कि कृषि में आवश्यकता से अधिक लोग लगे हुए हैं? अतएव यदि आप कुछ लोगों को कृषि क्षेत्र से हटा देते हो तो भी उत्पादन प्रभावित नहीं होगा। दूसरे शब्दों में, कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में अल्प बेरोजगारी है। एक छोटे किसान लक्ष्मी का उदाहरण लेते हैं, जिसके पास दो हेक्टेयर असिंचित भूमि है, जो सिंचाई के लिए केवल वर्षा पर निर्भर है और ज्वार एवं अरहर जैसी फ़सलें उपजाती है। उसके परिवार के सभी पाँच सदस्य उस भूमि पर वर्ष भर काम करते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें कहीं और रोज़गार उपलब्ध नहीं है। आप देखेंगे कि प्रत्येक व्यक्ति काम कर रहा है, कोई बेकार नहीं है, परंतु वास्तव में उनका श्रम प्रयास विभाजित है। प्रत्येक व्यक्ति कुछ काम कर रहा है, परंतु किसी को भी पूर्ण रोज़गार प्राप्त नहीं है। यह अल्प बेरोजगारी की स्थिति है, जहाँ लोग प्रत्यक्ष रूप से काम कर रहे हैं, लेकिन सभी अपनी क्षमता से कम काम कर रहे हैं।
इस प्रकार की अल्प बेरोजगारी को छिपी हुई कहते हैं, क्योंकि यह उन लोगों की बेरोजगारी जिनके पास कोई रोज़गार नहीं है और बेकार बैठे हुए हैं, से अलग है। खुली बेरोजगारी। इसीलिए इसे प्रच्छन्न बेरोजगारी भी कहा जाता है। अब मान लेते हैं कि एक भूस्वामी सुखराम आता है और अपनी ज़मीन पर काम करने के लिए लक्ष्मी के परिवार के एक या दो सदस्यों को भाड़े पर ले जाता है। अब लक्ष्मी के परिवार को मजदूरी के द्वारा कुछ अतिरिक्त आय होती है। चूँकि आपको छोटे से भूखंड पर काम करने के लिए पाँच लोगों की ज़रूरत नहीं है, अतः दो लोगों के चले जाने से कृषि उत्पादन प्रभावित नहीं होता है। दिए गए उदाहरण में दो सदस्य किसी कारखाने में भी काम करने के लिए जा सकते हैं। एक बार फिर परिवार की कमाई में वृद्धि होगी और वे लोग अपनी भूमि से पहले जैसा उत्पादन करते रहेंगे। भारत में लक्ष्मी की तरह लाखों किसान हैं। इसका अर्थ है कि यदि हम कुछ लोगों को कृषि क्षेत्रक से हटाकर उन्हें कहीं और समुचित रोज़गार उपलब्ध करा दें तो भी कृषि उत्पादन पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। कोई अन्य रोज़गार करने से लोगों की आय से परिवार की कुल आय में वृद्धि होगी। अल्प बेरोजगारी दूसरे क्षेत्रकों में भी हो सकती है। उदाहरण के लिए, शहरों में सेवा क्षेत्रक में हज़ारों अनियत श्रमिक हैं, जो दैनिक रोज़गार की तलाश करते हैं। वे प्लम्बर, पेंटर, मरम्मत कार्य जैसे रोज़गार करते हैं और अन्य लोग असुविधाजनक विषम काम करते हैं। उनमें से कई रोज़ाना काम नहीं पाते हैं। इसी प्रकार हम सेवा क्षेत्रक के कुछ लोगों को सड़कों पर ठेला खींचते अथवा कुछ चीज़ें बेचते हुए देखते हैं, जहाँ वे पूरा दिन बिता देते हैं, परंतु बहुत कम कमा पाते हैं। वे यह काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई बेहतर अवसर नहीं है। पृष्ठ संख्या 27। आओ इन पर विचार करें। एक, आरेख दो और तीन में दिए गए आंकड़ों का प्रयोग कर सारणी की पूर्ति करें और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दें। तालिका 2.2 जीडीपी और रोज़गार में प्राथमिक क्षेत्रक की हिस्सेदारी।
जीडीपी में हिस्सेदारी 1973 में कितनी थी? 2000 या 2003 में कितनी थी? रोज़गार में हिस्सेदारी 1973 में कितनी थी? वर्ष 2000 या 2003 में कितनी थी? 30 वर्षों में प्राथमिक क्षेत्रक में आप क्या परिवर्तन देखते हैं? दो, सही उत्तर का चयन करें। अल्प बेरोजगारी तब होती है जब लोग अ, काम करना नहीं चाहते, ब, सुस्त ढंग से काम कर रहे हैं, स, अपनी क्षमता से कम काम कर रहे हैं, द, उनके काम के लिए भुगतान नहीं किया जाता है। तीन, विकसित देशों में देखे गए लक्षण की भारत में हुए परिवर्तनों से तुलना करें और वैषम्य बताएँ। भारत में क्षेत्रकों के बीच किस प्रकार के परिवर्तन वांछित थे जो नहीं हुए? चार, हमें अल्प बेरोजगारी के संबंध में क्यों विचार करना चाहिए? अतिरिक्त रोज़गार का सृजन कैसे हो? अभी जो चर्चा हमने की, उससे हमें पता चलता है कि कृषि क्षेत्र में अल्प बेरोजगारी की गंभीर स्थिति बनी हुई है। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें बिल्कुल रोज़गार नहीं मिला है। लोगों के लिए रोज़गार की वृद्धि कैसे की जा सकती है? हम कुछ तरीकों को देखते हैं। हम लक्ष्मी और उसके दो हेक्टेयर असिंचित भूखंड का उदाहरण लेते हैं। उसके परिवार की भूमि की सिंचाई हेतु एक कुएँ का निर्माण करने के लिए सरकार कुछ मुद्रा व्यय कर सकती है या बैंक ऋण प्रदान कर सकता है। तब लक्ष्मी अपनी भूमि की सिंचाई करने में सक्षम होगी और रबी मौसम में एक दूसरी फ़सल गेहूँ उपजा सकती है। हम मान लेते हैं कि एक हेक्टेयर गेहूँ की फ़सल दो लोगों को बीज डालने, पानी देने, खाद डालने और कटाई में 50 दिनों तक रोज़गार प्रदान कर सकती है। अतः परिवार के दो अन्य सदस्यों को अपनी ज़मीन में रोज़गार मिल सकता है। अब मान लेते हैं कि ऐसे कई खेतों की सिंचाई के लिए एक नए बाँध का निर्माण किया जाता है अथवा एक नहर खोदी जाती है। इससे कृषि क्षेत्र में रोज़गार के अनेक अवसर सृजित हो सकेंगे और अल्प बेरोजगारी की समस्या अपने आप कम हो जाएगी। पृष्ठ संख्या 28।
अब मान लेते हैं कि लक्ष्मी और दूसरे किसान पहले की तुलना में अधिक उत्पादन करते हैं। उन्हें कुछ उत्पाद बेचने की भी आवश्यकता होगी। इसके लिए उन्हें अपना उत्पाद नज़दीक के शहर में ले जाने की आवश्यकता हो सकती है। यदि सरकार परिवहन और फ़सलों के भंडारण पर अथवा बेहतर ग्रामीण सड़कों के निर्माण पर कुछ पैसा निवेश करती है तो छोटे ट्रक सब जगह पहुँच जाते हैं। इस तरीके से लक्ष्मी जैसे अनेक किसान, जिन्हें अब पानी की सुविधा उपलब्ध है, फ़सलों की उपज और विक्रय कर सकते हैं। इस कार्य से केवल किसानों को ही उत्पादक रोज़गार उपलब्ध नहीं हो सकता है, बल्कि परिवहन और व्यापार जैसी सेवाओं में लगे लोगों को भी रोज़गार प्राप्त हो सकता है। लक्ष्मी की ज़रूरत केवल पानी तक ही सीमित नहीं है। खेती करने के लिए उसे बीजों, उर्वरकों, कृषिगत उपकरणों और पानी निकालने के लिए पंप सेटों की भी ज़रूरत है। एक निर्धन किसान होने के कारण वह सभी चीज़ों पर खर्च नहीं कर सकती, इसलिए उसे साहूकारों से पैसा उधार लेना होगा और उच्च ब्याज दर पर वापस करना पड़ेगा। यदि स्थानीय बैंक उचित ब्याज दर पर उसे साख प्रदान करता है तो वह इन सभी चीज़ों को उचित समय पर खरीदने और अपनी भूमि पर खेती करने में सक्षम होगी। तात्पर्य यह है कि पानी के साथ-साथ कृषि में सुधार के लिए किसानों को सस्ते कृषि साख भी प्रदान करने की ज़रूरत है। हम अध्याय चार, मुद्रा एवं साख में कुछ आवश्यकताओं का अध्ययन करेंगे। हम एक अन्य तरीके से इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। वह तरीका है अर्ध ग्रामीण क्षेत्रों में उन उद्योगों और सेवाओं की पहचान करना और उन्हें बढ़ावा देना जहाँ बहुत अधिक लोग नियोजित किए जा सकें। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि अनेक किसान अरहर और मटर, यानी दलहन फ़सलें उपजाने का निर्णय करते हैं। इनकी वसूली और प्रसंस्करण के लिए तथा शहरों में विक्रय करने के लिए दाल मिल की स्थापना एक ऐसा ही उदाहरण है। शीत भंडारण गृहों के खुलने से किसानों को एक अवसर मिलेगा कि वे अपने आलू और प्याज जैसे उत्पादों का भंडारण कर सकें और अच्छी कीमत मिलने पर बेच सकें। वन क्षेत्रों के निकटवर्ती गाँवों में हम शहद संग्रह केंद्रों की शुरुआत कर सकते हैं, जहाँ किसान वनों से प्राप्त शहद बेच सकें। सब्जियों और कृषिगत उत्पादों जैसे आलू, शकरकंद, चावल, गेहूँ, टमाटर और फल इत्यादि जिसे बाहरी बाजारों में बेचा जा सके, के लिए प्रसंस्करण उद्योगों की स्थापना की जा सकती है। यह अर्ध ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित उद्योगों में रोज़गार प्रदान करेगा।
आपके विचार से आपके क्षेत्र में किस समूह के लोग बेरोजगार अथवा अल्प बेरोजगार हैं? क्या आप कुछ उपाय सुझा सकते हैं जिन पर अमल किया जा सके? क्या आप जानते हैं कि भारत में विद्यालय जाने के आयु वर्ग में लगभग 20 करोड़ बच्चे हैं। इनमें लगभग दो तिहाई ही विद्यालय जाते हैं, शेष विद्यालय नहीं जाते हैं। वे या तो घर पर रहते होंगे या उनमें से अधिकतर बाल श्रमिक के रूप में काम कर रहे होंगे। यदि ये बच्चे भी विद्यालय जाने लगें तो हमें और अधिक भवनों, अध्यापकों और अन्य कर्मचारियों की आवश्यकता होगी।
पृष्ठ संख्या उनतीस।
योजना आयोग द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार केवल शिक्षा क्षेत्र में लगभग 20 लाख रोजगारों का सृजन किया जा सकता है। इसी प्रकार यदि हमें स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना है तो हमें ग्रामीण क्षेत्रों में काम करने वाले और अधिक डॉक्टरों, नर्सों और स्वास्थ्य कर्मचारियों की आवश्यकता पड़ेगी। ये कुछ ऐसे तरीके हैं जिनसे रोजगार का सृजन होगा और हम विकास के महत्वपूर्ण पहलुओं पर विचार कर पाने में भी सक्षम होंगे, जिन पर हम अध्याय एक में चर्चा कर चुके हैं। प्रत्येक राज्य या प्रदेश में वहाँ के निवासियों की आय और उनके रोजगार में वृद्धि करने की संभावना होती है। यह पर्यटन अथवा क्षेत्रीय शिल्प उद्योग अथवा सूचना प्रौद्योगिकी जैसे नवीन सेवाओं के माध्यम से हो सकता है। इनमें से कुछ के लिए समुचित योजना एवं सरकारी सहायता की आवश्यकता होगी। उदाहरण के लिए, योजना आयोग के अध्ययन के अनुसार यदि पर्यटन क्षेत्र में सुधार होता है तो हम प्रतिवर्ष 35 लाख से अधिक लोगों को अतिरिक्त रोजगार प्रदान कर सकते हैं। हम जानते हैं कि चर्चा किए गए कुछ सुझावों के अमल में लंबा समय लगेगा। अतः छोटी अवधि के लिए हमें कुछ द्रुत उपायों की जरूरत है। इसे ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने अभी हाल में भारत के 200 जिलों में काम का अधिकार लागू करने के लिए एक कानून बनाया है। इसे राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 एनआरईजीए अर्थात नरेगा 2005 कहते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 के अंतर्गत उन सभी लोगों जो काम करने में सक्षम हैं और जिन्हें काम की जरूरत है, को सरकार द्वारा वर्ष में 100 दिन के रोजगार की गारंटी दी गई है।
यदि सरकार रोज़गार उपलब्ध कराने में असफल रहती है तो वह लोगों को बेरोजगारी भत्ता देगी। अधिनियम के अंतर्गत उस तरह के कामों को वरीयता दी जाएगी जिनसे भविष्य में भूमि से उत्पादन बढ़ाने में मदद मिलेगी। आओ इन पर विचार करें। एक, आपके विचार से एनआरईजीए को काम का अधिकार क्यों कहा गया है? दो, कल्पना कीजिए कि आप ग्राम के प्रधान हैं और उस हैसियत से कुछ ऐसे क्रियाकलापों का सुझाव दीजिए जिन्हें आप मानते हैं कि उनसे लोगों की आय में वृद्धि होगी और उन्हें इस अधिनियम के अंतर्गत शामिल किया जाना चाहिए। चर्चा करें। तीन, यदि किसानों को सिंचाई और विपणन सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं तो रोज़गार और आय में वृद्धि कैसे होगी? चार, शहरी क्षेत्रों में रोज़गार में वृद्धि कैसे की जा सकती है? पृष्ठ संख्या तीस। संगठित और असंगठित के रूप में क्षेत्रकों का विभाजन। अब हम आर्थिक कार्यों को विभाजित करने के एक अन्य तरीके का परीक्षण करते हैं। इसे लोगों के नियोजित होने के आधार पर देखते हैं। उनके काम करने की शर्तें क्या हैं? क्या कोई नियम विनियम हैं जिनका उनके रोज़गार के संदर्भ में अनुपालन किया जाता है? कांता। कांता एक कार्यालय में काम करती है। वह सुबह साढ़े नौ से शाम साढ़े पाँच तक कार्यालय में रहती है। वह नियमित रूप से प्रत्येक माह के अंत में अपना वेतन पाती है। वेतन के अतिरिक्त वह सरकारी नियमों के तहत भविष्य निधि भी प्राप्त करती है। उसे चिकित्सीय और अन्य भत्ते भी मिलते हैं। कांता रविवार को कार्यालय नहीं जाती है। इस दिन सवेतन अवकाश होता है। उसने जब नौकरी आरंभ की थी, तब उसे एक नियुक्ति पत्र दिया गया था, जिसमें नौकरी संबंधी निबंधन और शर्तों का उल्लेख किया गया था। कमल। कमल कांता का पड़ोसी है। वह नज़दीक के किराना दुकान में दैनिक मजदूरी करने वाला श्रमिक है। वह सुबह साढ़े सात बजे दुकान पर जाता है और शाम आठ बजे तक काम करता है। उसे अपनी मजदूरी के अतिरिक्त अन्य कोई भत्ता नहीं मिलता है। जिस दिन वह काम नहीं करता, उस दिन की मजदूरी उसे नहीं मिलती है। उसे कोई छुट्टी या सवेतन अवकाश नहीं मिलता है। उसे कोई औपचारिक पत्र नहीं मिला है, जिसमें दुकान में नियुक्ति के बारे में कहा गया हो। उसका नियोक्ता उसे किसी भी समय काम से हटने के लिए कह सकता है।
क्या आप कांता और कमल के रोज़गार की परिस्थितियों में अंतर देखते हैं? कांता संगठित क्षेत्रक में काम करती है। संगठित क्षेत्रक में वे उद्यम और कार्यस्थान आते हैं जहाँ रोज़गार की अवधि नियमित होती है और इसलिए लोगों के पास सुनिश्चित काम होता है। वे क्षेत्रक सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और उन्हें सरकारी नियमों और विनियमों का अनुपालन करना होता है। इन नियमों एवं विनियमों का अनेक विधियों, जैसे कारखाना अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, सेवानुदान अधिनियम, दुकान एवं प्रतिष्ठान अधिनियम इत्यादि में उल्लेख किया गया है। इसे संगठित क्षेत्रक कहते हैं, क्योंकि इसकी कुछ औपचारिक प्रक्रिया एवं कार्यविधि है। कुछ लोग किसी के द्वारा नियोजित नहीं होते, बल्कि वे स्वतः काम कर सकते हैं, परंतु वे भी अपने को सरकार के समक्ष पंजीकृत कराते हैं और नियमों एवं विनियमों का अनुपालन करते हैं। संगठित क्षेत्रक के कर्मचारियों को रोज़गार सुरक्षा के लाभ मिलते हैं। उनसे एक निश्चित समय तक ही काम करने की आशा की जाती है। यदि वे अधिक काम करते हैं तो नियोक्ता द्वारा उन्हें अतिरिक्त वेतन दिया जाता है। वे नियोक्ता से कई दूसरे लाभ भी प्राप्त करते हैं। वे लाभ क्या हैं? वे सवेतन छुट्टी, अवकाश काल में भुगतान, भविष्य निधि, सेवानुदान इत्यादि पाते हैं। वे चिकित्सीय लाभ पाने के हकदार होते हैं और नियमों के अनुसार कारखाना मालिक को पेयजल और सुरक्षित वातावरण जैसी सुविधाओं को सुनिश्चित करना होता है। जब वे सेवानिवृत्त होते हैं तो पेंशन भी प्राप्त करते हैं। पृष्ठ संख्या 31। इसके विपरीत कमल असंगठित क्षेत्रक में काम करता है। असंगठित क्षेत्रक छोटी-छोटी और बिखरी इकाइयों जो अधिकांशतः सरकारी नियंत्रण से बाहर होती हैं, से निर्मित होता है। इस क्षेत्रक के नियम और विनियम तो होते हैं, परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है। वे कम वेतन वाले रोज़गार हैं और प्रायः नियमित नहीं हैं। यहाँ अतिरिक्त समय में काम करने, सवेतन छुट्टी, अवकाश, बीमारी के कारण छुट्टी इत्यादि का कोई प्रावधान नहीं है। रोज़गार सुरक्षित नहीं है। श्रमिकों को बिना किसी कारण काम से हटाया जा सकता है। कुछ मौसमों में जब काम कम होता है तो कुछ लोगों को काम से छुट्टी दे दी जाती है। बहुत से लोग नियोक्ता की पसंद पर निर्भर होते हैं।
इस क्षेत्रक में काफ़ी संख्या में लोग अपने अपने छोटे कार्यों, जैसे सड़कों पर विक्रय अथवा मरम्मत कार्य में स्वतः नियोजित हैं। इसी प्रकार किसान अपने खेतों में काम करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर मजदूरी पर श्रमिकों को लगाते हैं। आओ इन पर विचार करें। एक, हम आपको कुछ उदाहरण बता रहे हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन सी असंगठित क्षेत्र की गतिविधियाँ हैं। विद्यालय में पढ़ाता शिक्षक, बाज़ार में अपनी पीठ पर सीमेंट की बोरी ढोता हुआ एक श्रमिक, अपने खेत की सिंचाई करता हुआ एक किसान, अस्पताल में मरीज़ का इलाज करता एक डॉक्टर, एक ठेकेदार के अधीन काम करता एक दैनिक मजदूरी वाला श्रमिक, एक बड़े कारखाने में काम करने जाता एक कारखाना श्रमिक, अपने घर में काम करता एक करघा बुनकर। दो, संगठित क्षेत्रक में नियमित काम करने वाले एक व्यक्ति और असंगठित क्षेत्रक में काम करने वाले किसी दूसरे व्यक्ति से बात करें। सभी पहलुओं पर उनकी कार्य स्थितियों की तुलना करें। तीन, असंगठित और संगठित क्षेत्रक के बीच आप विभेद कैसे करेंगे? अपने शब्दों में व्याख्या करें। चार, संगठित एवं असंगठित क्षेत्रक में भारत के सभी श्रमिकों की अनुमानित संख्या नीचे एक सारणी में दी गई है। सारणी को सावधानी से पढ़ें, विलुप्त आंकड़ों की पूर्ति करें और प्रश्नों के उत्तर दें। सारणी, संगठित और असंगठित क्षेत्रक में श्रमिकों की अनुमानित संख्या 10 लाख में। असंगठित क्षेत्रकों में श्रमिकों की संख्या आपको बतानी है यदि कुल श्रमिकों की संख्या 242 है। द्वितीयक क्षेत्रक में संगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या 9, असंगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या चौवन, कुल तिरसठ। तृतीयक क्षेत्रकों में संगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या सत्रह, असंगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या छिहत्तर, कुल तिरानवे। संगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की कुल संख्या 28 बनती है।
असंगठित क्षेत्रकों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या आपको बतानी है और कुल श्रमिकों की संख्या आपको बतानी है। ध्यान रहे, जो संख्या हमने आपको बताई है वह 10 लाख में है। असंगठित क्षेत्रक में कृषि में लगे लोगों का प्रतिशत क्या है? क्या आप सहमत हैं कि कृषि असंगठित क्षेत्रक की गतिविधि है? क्यों? यदि हम संपूर्ण देश पर नजर डालते हैं तो पाते हैं कि भारत में रिक्त स्थान प्रतिशत श्रमिक असंगठित क्षेत्रक में हैं। भारत में लगभग रिक्त स्थान प्रतिशत श्रमिकों को ही संगठित क्षेत्रक में रोजगार उपलब्ध है। पृष्ठ संख्या 32। असंगठित क्षेत्रक के श्रमिकों का संरक्षण कैसे हो? संगठित क्षेत्रक अत्यधिक मांग पर ही रोजगार प्रस्तावित करता है, लेकिन संगठित क्षेत्रक में रोजगार के अवसरों में अत्यंत धीमी गति से वृद्धि हो रही है। यह भी आमतौर पर पाया जाता है कि संगठित क्षेत्रक असंगठित क्षेत्रक के रूप में काम करते हैं। वे ऐसी रणनीति करवंचन एवं श्रमिकों को संरक्षण प्रदान करने वाली विधियों के अनुपालन से बचने के लिए अपनाते हैं। परिणामतः बहुत अधिक श्रमिक असंगठित क्षेत्रक में काम करने के लिए विवश हुए हैं, जो बहुत कम वेतन देते हैं। उनका प्रायः शोषण किया जाता है और उन्हें उचित मजदूरी नहीं दी जाती है। उनकी आय कम है और नियमित नहीं है। इस रोजगार में संरक्षण नहीं है और ना ही इसमें कोई लाभ है। सन 1990 से यह भी देखा गया है कि संगठित क्षेत्रक के बहुत अधिक श्रमिक अपना रोजगार खोते जा रहे हैं। ये लोग असंगठित क्षेत्रक में कम वेतन पर काम करने के लिए विवश हैं। अतः असंगठित क्षेत्रक में और अधिक रोजगार की जरूरत के अलावा श्रमिकों को संरक्षण और सहायता की भी आवश्यकता है। ये लाचार लोग कौन हैं जिन्हें संरक्षण की आवश्यकता है? ग्रामीण जिलों में असंगठित क्षेत्रक मुख्यतः भूमिहीन कृषि श्रमिकों, छोटे और सीमांत किसानों, फसल बंटाईदारों और कारीगरों जैसे बुनकरों, लुहारों, बढ़ई और सुनार से रचित होता है। भारत में लगभग 80 प्रतिशत ग्रामीण परिवार छोटे और सीमांत किसानों की श्रेणी में आते हैं। इन किसानों को समय से बीज, कृषि उपकरणों, साख, भंडारण सुविधा और विपणन केंद्र की पर्याप्त सुविधा उपलब्ध कराने की जरूरत है।
शहरी क्षेत्रों में असंगठित क्षेत्रक मुख्यतः लघु उद्योगों के श्रमिकों, निर्माण, व्यापार एवं परिवहन में कार्यरत आकस्मिक श्रमिकों और सड़कों पर विक्रेता का काम करने वालों, सिर पर बोझा ढोने वाले श्रमिकों, वस्त्र निर्माण करने वालों और कबाड़ उठाने वालों से रचित है। लघु उद्योगों को भी कच्चे माल की प्राप्ति और उत्पाद के विपणन के लिए सरकारी मदद की आवश्यकता होती है। आकस्मिक श्रमिकों को शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में संरक्षण दिए जाने की ज़रूरत है। हम यह भी पाते हैं कि बहुसंख्यक श्रमिक अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जातियों से हैं, जो असंगठित क्षेत्रक में रोज़गार करते हैं। ये श्रमिक अनियमित और कम मजदूरी पर काम करने के अलावा सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं। अतः आर्थिक सामाजिक विकास के लिए असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को संरक्षण और सहायता अनिवार्य है। नीचे एक चित्र दिया गया है, जिसमें कुछ व्यक्तियों को सड़क के किनारे पर दैनिक उपभोग की कुछ वस्तुओं को बेचते हुए दिखाया गया है। चित्र के साथ में लिखा है, जब कारखाने बंद हो जाते हैं, तब अनेक नियमित श्रमिक सब्ज़ियाँ बेचते या ठेला खींचते या अन्य काम करते देखे जाते हैं। पृष्ठ संख्या तैंतीस। स्मरण कीजिए, हमारे चारों ओर अनेक आर्थिक गतिविधियाँ संचालित होती हैं। उन पर तर्कसंगत ढंग से विचार करने के लिए वर्गीकरण की प्रक्रिया अपरिहार्य है। हम क्या निष्कर्ष चाहते हैं? इस आधार पर वर्गीकरण की अनेक कसौटियाँ हो सकती हैं। वर्गीकरण की प्रक्रिया वस्तुस्थिति का मूल्यांकन करने में सहायता करती है। आर्थिक गतिविधियों को तीन क्षेत्रकों, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक में विभाजित करने के लिए कार्य के स्वभाव को कसौटी के रूप में उपयोग किया गया। इस वर्गीकरण के आधार पर हम भारत में कुल उत्पादन और रोज़गार की पद्धति का विश्लेषण करने में समर्थ हुए। इसी प्रकार हमने आर्थिक गतिविधियों को संगठित और असंगठित क्षेत्रक में विभाजित किया और इस विभाजन का प्रयोग इन दो क्षेत्रकों में रोज़गार की स्थिति देखने के लिए किया। वर्गीकरण अभ्यास से व्युत्पन्न सबसे महत्वपूर्ण निष्कर्ष क्या थे? वे समस्याएँ और समाधान क्या थे जिनकी ओर संकेत किया गया? क्या आप जानकारियों को एक सारणी में संक्षिप्त रूप से व्यक्त कर सकते हैं? तालिका इनके कार्य के स्वभाव के बारे में बताइए।
सबसे महत्वपूर्ण कसौटी क्या है, यह बताइए। समस्याएँ और समाधान कैसे किया जा सकता है, यह बताइए। संगठित और असंगठित क्षेत्रक। इनके कार्य का स्वभाव बताइए। सबसे महत्वपूर्ण कसौटी क्या है, यह बताइए। समस्याएँ और समाधान कैसे किया जा सकता है, यह भी बताइए। स्वामित्व आधारित क्षेत्रक, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रक। आर्थिक गतिविधियों को क्षेत्रकों में वर्गीकृत करने का एक अन्य तरीका यह है कि परिसंपत्तियों का स्वामी और सेवाओं की उपलब्धता के लिए जिम्मेदार कौन है। सार्वजनिक क्षेत्रक में अधिकांशतः परिसंपत्तियों पर सरकार का स्वामित्व होता है और सरकार ही सभी सेवाएँ उपलब्ध कराती है। निजी क्षेत्रक में परिसंपत्तियों पर स्वामित्व और सेवाओं के वितरण की ज़िम्मेदारी एकल व्यक्ति या कंपनी के हाथों में होती है। रेलवे अथवा डाकघर सार्वजनिक क्षेत्रक के उदाहरण हैं, जबकि Tata iron and steel company limited, TISCO अथवा रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड जैसी कंपनियाँ निजी स्वामित्व में हैं। निजी क्षेत्र की गतिविधियों का ध्येय लाभ अर्जित करना होता है। इनकी सेवाओं को प्राप्त करने के लिए हमें इन एकल स्वामियों और कंपनियों को भुगतान करना पड़ता है। सार्वजनिक क्षेत्रक का ध्येय केवल लाभ कमाना नहीं होता। सरकार सेवाओं पर किए गए व्यय की भरपाई करों या अन्य तरीकों से करती है। आधुनिक दिनों में सरकार सभी तरह की गतिविधियों पर व्यय करती है। ये गतिविधियाँ क्या हैं? सरकार ऐसी गतिविधियों पर व्यय क्यों करती है? ज्ञात करें। कई ऐसी चीज़ें हैं जिनकी आवश्यकता समाज के सभी सदस्यों को होती है, परंतु जिन्हें निजी क्षेत्रक उचित कीमत पर उपलब्ध नहीं कराते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें से कुछ चीज़ों पर बहुत अधिक पैसे खर्च करने पड़ते हैं, जो निजी क्षेत्रकों की क्षमता से बाहर होता है। इन चीज़ों का इस्तेमाल करने वाले हज़ारों लोगों से पैसा एकत्र करना भी आसान नहीं है। फिर यदि वे चीज़ों को उपलब्ध कराते हैं तो वे इसकी ऊँची कीमत वसूलते हैं। पृष्ठ संख्या चौंतीस।
जैसे सड़कों, पुलों, रेलवे, पत्तनों, बिजली आदि का निर्माण और बाँध आदि से सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराना। इसीलिए सरकार ऐसे भारी व्यय स्वयं उठाती है और सभी लोगों के लिए इन सुविधाओं को सुनिश्चित करती है। कुछ गतिविधियाँ ऐसी हैं जिन्हें सरकारी समर्थन की ज़रूरत पड़ती है। निजी क्षेत्रक उन उत्पादनों अथवा व्यवसायों को तब तक जारी नहीं रख सकते जब तक सरकार उन्हें प्रोत्साहित नहीं करती है। जैसे उत्पादन मूल्य पर बिजली की बिक्री से औद्योगिक उत्पादन और लागत में वृद्धि हो सकती है। अनेक इकाइयाँ, विशेषकर लघु इकाइयाँ, बंद हो सकती हैं। यहाँ सरकार उस दर पर बिजली उत्पादन और वितरण के लिए कदम उठाती है जिस पर ये उद्योग बिजली खरीद सकते हैं। सरकार लागत का कुछ अंश वहन करती है। इसी प्रकार भारत सरकार किसानों से उचित मूल्य पर गेहूँ और चावल खरीदती है, इसे अपने गोदामों में भंडारित करती है और राशन दुकानों के माध्यम से उपभोक्ताओं को कम मूल्य पर बेचती है। आपने कक्षा नौ में खाद्य सुरक्षा अध्याय में इसके बारे में पढ़ा है। सरकार लागत का कुछ भाग वहन करती है। इस प्रकार सरकार किसानों और उपभोक्ताओं दोनों को सहायता पहुंचाती है। अधिकतर आर्थिक गतिविधियाँ ऐसी हैं जिनकी प्राथमिक ज़िम्मेदारी सरकार पर है। इन पर व्यय करना सरकार की अनिवार्यता है, जैसे सभी के लिए स्वास्थ्य और शिक्षा सुविधाएँ उपलब्ध कराना। हमने पहले अध्याय में कुछ गतिविधियों पर विचार किया है। समुचित ढंग से विद्यालय चलाना और गुणात्मक शिक्षा, विशेषकर प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराना सरकार का कर्तव्य है। भारत में निरक्षरों की संख्या विश्व में सबसे अधिक है। इसी प्रकार हम जानते हैं कि भारत के लगभग आधे बच्चे कुपोषण के शिकार हैं और उनमें से एक चौथाई गंभीर रूप से बीमार हैं। हमने शिशु मृत्यु दर के बारे में पढ़ा है। उड़ीसा सतासी अथवा मध्य प्रदेश पिचासी का शिशु मृत्यु दर विश्व के निर्धनतम भागों जैसे अफ्रीकी देशों से भी अधिक है।
सरकार को मानव विकास के पक्षों, जैसे सुरक्षित पेयजल की उपलब्धता, निर्धनों के लिए आवासीय सुविधाएँ और भोजन एवं पोषण पर ध्यान देने की ज़रूरत है। सरकार का यह भी कर्तव्य है कि वह बजट बढ़ाकर अत्यंत निर्धनों की और देश के पूर्णतः उपेक्षित भागों की देखभाल करे। सारांश। इस अध्याय में हमने आर्थिक गतिविधियों को कुछ सार्थक समूहों में विभाजित करने के तरीकों का अध्ययन किया। विभाजन का एक तरीका यह परीक्षण करना है कि कोई गतिविधि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक में से किससे संबंधित होती है। भारत के विगत 30 वर्षों के आंकड़े प्रदर्शित करते हैं कि यद्यपि जीडीपी में सबसे अधिक योगदान तृतीयक क्षेत्रक में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का है, लेकिन रोज़गार अधिकांशतः प्राथमिक क्षेत्रक में ही मिलता है। हमने यह भी देखा है कि देश में रोज़गार के अवसरों की वृद्धि के लिए क्या किया जा सकता है। दूसरे वर्गीकरण में हम संगठित और असंगठित क्षेत्रक में काम करने वाले लोगों पर विचार करते हैं। अधिकांशतः लोग असंगठित क्षेत्रक में काम कर रहे हैं, उन्हें संरक्षण अनिवार्य है। हमने सार्वजनिक और निजी क्षेत्रकों की गतिविधियों के बीच अंतर का अध्ययन किया और देखा कि सार्वजनिक गतिविधियों को कुछ निश्चित क्षेत्रों पर केंद्रित करना। पृष्ठ संख्या 35। अभ्यास एक। कोष्ठक में दिए गए सही विकल्प का प्रयोग कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क। सेवा क्षेत्रक में रोज़गार में उत्पादन के समान अनुपात में वृद्धि रिक्त स्थान। कोष्ठक में दिया है, हुई है, नहीं हुई है। ख। रिक्त स्थान क्षेत्रक के श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते हैं। कोष्ठक में दिया है, तृतीयक, कृषि। ग। रिक्त स्थान क्षेत्रक के अधिकांश श्रमिकों को रोज़गार सुरक्षा प्राप्त होती है। कोष्ठक में दिया गया है, संगठित, असंगठित। घ। भारत में रिक्त स्थान संख्या में श्रमिक असंगठित क्षेत्रक में काम कर रहे हैं। कोष्ठक में दिया गया है, बड़ी, छोटी। अंगा। कपास एक रिक्त स्थान उत्पाद है और कपड़ा एक रिक्त स्थान उत्पाद है। कोष्ठक में दिया गया है, प्राकृतिक, विनिर्मित।
च। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक की गतिविधियाँ रिक्त स्थान हैं। कोष्ठक में दिया गया है, स्वतंत्र, परस्पर निर्भर। दो, सही उत्तर का चयन करें। अ, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रक किस आधार पर विभाजित हैं? क, रोज़गार की शर्तों। ख, आर्थिक गतिविधि के स्वभाव। ग, उद्यमों के स्वामित्व। घ, उद्यम में नियोजित श्रमिकों की संख्या। ब, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन रिक्त स्थान क्षेत्रक की गतिविधि है। क, प्राथमिक। ख, द्वितीयक। ग, तृतीयक। घ, सूचना प्रौद्योगिकी। स, किसी विशेष वर्ष में उत्पादित रिक्त स्थान के मूल्य के कुल योगफल को जीडीपी कहते हैं। क, सभी वस्तुओं और सेवाओं। ख, सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं। ग, सभी मध्यवर्ती वस्तुओं और सेवाओं। घ, सभी मध्यवर्ती एवं वस्तुओं और सेवाओं। द, जीडीपी के पदों में वर्ष 2003 में तृतीयक क्षेत्रक की हिस्सेदारी रिक्त स्थान है। क 20 प्रतिशत से 30 प्रतिशत के बीच। ख 30 प्रतिशत से 40 प्रतिशत के बीच। ग 50 प्रतिशत से 60 प्रतिशत के बीच। घ 70 प्रतिशत। पृष्ठ संख्या 36 तीन। हम आपको कुछ समस्याएँ और उनके कुछ संभावित उपाय बता रहे हैं। आपको उन्हें सुमेलित करना है। समस्याएँ। एक, असिंचित भूमि। दो, फ़सलों का कम मूल्य। तीन, कर्ज भार। चार, मंदी काल में रोज़गार का अभाव। पाँच, कटाई के तुरंत बाद स्थानीय व्यापारियों को अपना अनाज बेचने की विवशता। संभावित उपाय इस प्रकार हैं।
अ, कृषि आधारित मिलों की स्थापना। ब, सहकारी विपणन समिति। स, सरकार द्वारा खाद्यान्नों की वसूली। द, सरकार द्वारा नहरों का निर्माण। य, कम ब्याज पर बैंकों द्वारा साख उपलब्ध कराना। चार, असंगत की पहचान करें और बताएँ क्यों। क, पर्यटन निर्देशक, धोबी, दर्जी, कुम्हार। ख, शिक्षक, डॉक्टर, सब्ज़ी विक्रेता, वकील। ग, डाकिया, मोची, सैनिक, पुलिस कांस्टेबल। घ एमटीएनएल, भारतीय rail, Air India, Sahara airlines, All India Radio. पाँच, एक शोध छात्र ने सूरत शहर में काम करने वाले लोगों से मिलकर कुछ आंकड़े जुटाए। पाँच, इस तालिका को पूरा कीजिए। प्रथम स्तंभ में कार्यस्थान दिए गए हैं। दूसरे स्तंभ में रोज़गार की प्रकृति, तीसरे स्तंभ में श्रमिकों का प्रतिशत। इनमें से कुछ स्थान रिक्त छोड़ दिए गए हैं, जिन्हें आपने भरना है। कार्यस्थान, सरकार द्वारा पंजीकृत कार्यालयों और कारखानों में। रोज़गार की प्रकृति संगठित। श्रमिकों का प्रतिशत पंद्रह। कार्यस्थान, औपचारिक अधिकार पत्र सहित बाजारों में अपनी दुकान, कार्यालय और क्लिनिक। रोज़गार की प्रकृति आपको बतानी है। श्रमिकों का प्रतिशत पंद्रह। कार्यस्थान, सड़कों पर काम करते लोग, निर्माण श्रमिक, घरेलू श्रमिक। रोज़गार की प्रकृति आपको बतानी है। श्रमिकों का प्रतिशत बीस। कार्यस्थान, छोटी कार्यशालाएँ जो प्रायः सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं हैं। रोज़गार की प्रकृति आपको बतानी है और श्रमिकों का प्रतिशत भी आपको बताना है। इस तालिका को पूरा कीजिए। इस शहर में असंगठित क्षेत्रक में श्रमिकों की प्रतिशतता क्या है, यह बताइए। छह। क्या आप मानते हैं कि आर्थिक गतिविधियों का प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्र में विभाजन करने की उपयोगिता है? व्याख्या कीजिए कि कैसे।
सात। इस अध्याय में आए प्रत्येक क्षेत्रक को रोज़गार और सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी पर ही क्यों केंद्रित करना चाहिए? चर्चा करें। आठ। जीविका के लिए काम करने वाले अपने आसपास के वयस्कों के सभी कार्यों की लंबी सूची बनाइए। उन्हें आप किस तरीके से वर्गीकृत कर सकते हैं, अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। नौ। तृतीयक क्षेत्रक अन्य क्षेत्रकों से भिन्न कैसे है? सउदाहरण व्याख्या कीजिए। दस। प्रच्छन्न बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं? शहरी एवं ग्रामीण देशों से उदाहरण देकर व्याख्या कीजिए। ग्यारह। खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी के बीच विभेद कीजिए। पृष्ठ संख्या सैंतीस। बारह। Bhartiya Arthwywastha के विकास में तृतीयक क्षेत्रक कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभा रहा है। क्या आप इससे सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में कारण दीजिए। तेरह। भारत में सेवा क्षेत्रक दो विभिन्न प्रकार के लोग नियोजित करता है। ये लोग कौन हैं? चौदह। असंगठित क्षेत्रक में श्रमिकों का शोषण किया जाता है। क्या आप इस विचार से सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में कारण दीजिए। पंद्रह। आर्थिक गतिविधियाँ रोज़गार की परिस्थितियों के आधार पर कैसे वर्गीकृत की जाती हैं? सोलह। संगठित और असंगठित क्षेत्रकों की रोज़गार परिस्थितियों की तुलना कीजिए। सत्रह। राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी अधिनियम 2005 नरेगा 2005 के उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। 18 अपने क्षेत्र से उदाहरण लेकर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की गतिविधियों एवं कार्यों की तुलना कीजिए। 19 अपने क्षेत्र से एक एक उदाहरण देकर निम्न तालिका को पूरा कीजिए। हम आपको एक तालिका दे रहे हैं। अपने क्षेत्र से एक एक उदाहरण देकर इस तालिका को पूरा कीजिए। तालिका के प्रथम स्तंभ में सार्वजनिक क्षेत्रक और निजी क्षेत्रक लिखा है।
दूसरे स्तंभ में सुव्यवस्थित प्रबंध वाले संगठन, इसे आपको भरना है। तीसरे स्तंभ में अव्यवस्थित प्रबंध वाले संगठन, इसे भी आपको भरना है। 20 सार्वजनिक क्षेत्र की गतिविधियों के कुछ उदाहरण दीजिए और व्याख्या कीजिए कि सरकार द्वारा इन गतिविधियों का कार्यान्वयन क्यों किया जाता है। 21 व्याख्या कीजिए कि किसी देश के आर्थिक विकास में सार्वजनिक क्षेत्रक कैसे योगदान करता है। 22 असंगठित क्षेत्रक के श्रमिकों को निम्नलिखित मुद्दों पर संरक्षण की आवश्यकता है। मजदूरी, सुरक्षा और स्वास्थ्य। उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। तेईस। अहमदाबाद में किए गए एक अध्ययन में पाया गया कि नगर के 15 लाख श्रमिकों में से 11 लाख श्रमिक असंगठित क्षेत्रक में काम करते थे। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में नगर की कुल आय 600 करोड़ रुपए थी। इसमें से 320 करोड़ रुपए संगठित क्षेत्रक से प्राप्त होती थी। इस आंकड़े को सारणी में प्रदर्शित कीजिए। नगर में और अधिक रोज़गार सृजन के लिए किन तरीकों पर विचार किया जाना चाहिए? 24 निम्नलिखित तालिका में तीनों क्षेत्रकों का सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी रुपए करोड़ में दिया गया है। वर्ष 1950 में प्राथमिक क्षेत्रक में घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी अस्सी हज़ार, द्वितीयक क्षेत्रक में घरेलू उत्पाद उन्नीस हज़ार और तृतीयक क्षेत्रक में घरेलू उत्पाद उनतालीस हज़ार। वर्ष 2000 में प्राथमिक क्षेत्रक में घरेलू उत्पाद तीन लाख चौदह हज़ार, द्वितीयक क्षेत्रक में दो लाख अस्सी हज़ार और तृतीयक क्षेत्रक में पाँच लाख पचपन हज़ार। जो संख्या हमने आपको बताई है, वह करोड़ में है। क। वर्ष 1950 एवं 2000 के लिए जीडीपी में तीनों क्षेत्रकों की हिस्सेदारी की गणना कीजिए। ख। अध्याय में दिए आरेख दो के समान एक दंड आरेख के रूप में प्रदर्शित कीजिए। ग। दंड आरेख से हम क्या निष्कर्ष प्राप्त।